Hello students, PSP में आपका स्वागत है, मेरा नाम है कमल सिंग, आज हम स्टार्ट करेंगे Chapter 7 Coordinate Geometry का Introduction, आई यू वीडियो स्टार्ट करते हैं देख, Coordinate Geometry का Intro स्टार्ट करने से पहले, सबसे पहले आपको Cardesian plane के बारे में पता होना बहुत जरूर ये क्योंकि सारे पॉइंट आपके AC के ऊपर होते हैं, Coordinate Geometry के अंदर देखे, Cardesian plane पर कोई भी पॉइंट होगा आपका, तो वो किस फॉर्म में होगा? कोई भी पॉइंट होगा आपका, तो वो फॉर्म में होगा X, Y यानि पहला पॉइंट जो होगा वो X और दूसरा जो होगा वो Y ये वाला जो दोनों से इंटरसेक्शन से बनता है पॉइंट, इसको हम क्या बोलते हैं? ओरीजन बोलते हैं इसको, जिसको हिंदी में मूल विंदू के नाम से जाना जाता है, ये ओरीजन जो पॉइंट होता है, ये आपका 0,0 होता है, अब इसके अंदर देखिए जैसे कि ये X एक्सिस है आपका, और ये Y एक्सिस है, अब ये वैलू नेगिटिव होती है, इसलि वर्टिकल ही लाइन है, वर्टिकल होती है आपकी क्या, Y एक्सिस, और ये जो ओरिजेंटल होता है आपका, ये आपका X एक्सिस, जिसको हम, Y एक्सिस को हम मोलते हैं, ओर्डिनेट के नाम से भी जानते हैं, इसको हम, ओर्डिनेट और इसको हम, एफ सिसा के नाम से भी जान नाम से जानते हैं जिनको हिंदी में इसको बोलते हैं 36 जिसको बोलते हैं और हिंदी में इसके नाम होते हैं इसको बोलते हैं 40 और इसको बोलते हैं भोज तो एक्स आपको पता लगा हूंगे कौन सी आपके कौन से ओरडिनेट हैं कौन से सी साए है अब इसमें देखिए जो जहां पर भी इंट्रसेक्ट करते हैं तो यह चार पार्ट में डिवाइट करते हैं यह पहला quadrant होता है आपका यह second quadrant यह आपका third quadrant यह आपका fourth quadrant होता है अब इनके अंदर क्या है देखो दोनों value positive है यानि x और y की दोनों value आपकी positive है इसके अंदर x negative हो गया आपका और y देखिए positive है इसके अंदर आपका क्या है देखिए x negative और y positive नहीं y भी negative है इसके अंदर देखो x भी negative और y भी negative दोनों negative हो गया आपके third quadrant में फॉर्थ में क्या है आपका x positive है और y आपका क्या हो जाएगा नेगिटिव हो जाएगा तो इसके अंदर देखो कोई भी point है suppose करो कोई point यहाँ पर दे रखा है आपको एक point यहाँ पर है तो उसके दो point जरूर होंगे जैसे कि यहाँ पर है मालनो suppose करो x पर 8 है और y पर 2 है तो 8 point यह दे दिया यह मालनो आपका point है b a और यह है आपका point b अब इन दोनों के बीच का आपको distance निकालना है तो यही क्या होते है आपके यह coordinate दे रखे है इन दोनों point के अब इनका आपको क्या करना है distance find out करना है तो देखिए हमारा जो distance formula होता है सबसे पहला formula हमारा यह यह दो point के बीच में distance निकालने का formula तो distance formula हमारा क्या होता है distance formula सबसे पहला यह यह आपका दूरी सुत्र बोलते हैं जिसको distance formula क्या बोलता है हमारा अगर दो point है आपके पास x y की form में होंगे हमने पहला x1 y1 मान लिया दूसरे को x2 y2 मान लिया नोट कर दिया क्योंकि दोनों ही x y की form में होंगे अब आपको इन दोनों के बीच का distance निकालना है कि यह कितनी दूरी है तो आप क्या करेंगे यह भी find out करेंगे तो यह होता है अंडर रूट में difference of fc sum plus difference difference of coordinate इसका भी whole square यह आपका distance formula था difference of fc's है यानि x axis का difference अब इस difference कैसे बता लेगा आपको यानि यह finally क्या बन गया आपका यह बन गया और यह भी आपका pythagoras theorem से prove हुआ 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 है अगर आपको इनकी जरूवत होगी तो comment पर उक्स में comment करके बता दे ना मैं अपको derivation भी बता दूँआ कि यह formula बने कैसे है तो difference of fc's है यानि x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का whole square अब यह जरूरी नहीं है कि आप x2 में से ही x1 को घटा होगे आप y2 में से y1 को किसी भी difference का मतलब तो यह है अगर इदर से minus कर रहो हो x में से x y में से y x में से y यह किसी से भी कर सकते है अगर इस से कर रहे हो तो दोनों point इसलिए करेंगे हम गोर इस से कर रहे हो है तो दोनों point पहले यहीмовारे नेखेंगे तो यह क्या होता है आपका distance formula होता है second आथा आपका second आपका नकलता है section formula अब देखिए section formula क्या होता है anyway इसको वोलते हैं विभाजन सूत्र और इसको वोलते हैं दूरी सूत्र दो point के बीच का distance निकालने का formula होता है और यह section formula क्या है section formula अगर आपको एक point दे रखा है यह दो point दे रखे हैं आपको और कोई एक point आपको internally इन दोनो points की distance को divide कर रहा है suppose गरो वो point आपका P है वो आपको x, y में divide कर रहा है तो आपका कुछ ratio भी होगा यहाँ पर M1, M2 अभी ratio क्या होता है, ratio को समझ लो पहले जैसे कि माल लो यहां से यहां तक का आपका difference आया distance आया आपका यहां से यहां तक का 30 और यहां से यहां तक का distance आया आपका 50 ठीक है, अभी common value 10 से कट रहे हैं दोनों 10 से कट करोगे 3 और यह 5 यानि जो ratio है यह 3 और 5 यह distance नहीं है इनका, यह common value से आपने इसको कट कर दिया है, वो ratio है आपका तो इसमें क्या करते हैं हम देखो हमारे पास यहां पर X की, मतलब यह 3 तो point हो गया, एक ratio हो गया और ऐसी यहां पर Y के 3 point हो गए आपके Y के भी 3 point है आपके और एक आपका race हो गया तो इन 4 में से कुछ भी मिस होगा तो हम इस formula से निकाल सकते हैं जैसे कि X क्या होता है M1 X2 प्लस M2 X1 upon में M1 प्लस M2 इन formula के मैं आपको derivation भी करा दोगा exam time पर जब आपको need होगी अभी आपको वस इसको just समझना है यह formula क्या है और उसको apply करना है exercise में Y क्या है आपका देखो M1 Y2 plus M2 Y1 upon में M1 plus M2 तो यह आपको X यानि देखो अगर इसमें ratio भी गायव होंगे तो आपको तीनों point दी होंगे तो यह M1 M2 निकल जाएगा अगर कोई point गाया है तब भी इससे निकल जाएगा यह क्या है आपका section formula है अब देखिए एक चीज आती है condition for collinear condition for collinear अब यह collinear क्या होता है इसको हंदी में बोलते हैं sun ray की sun ray की बोलते हैं इसको तो collinear की condition यह है कि आपके तीनों point आपके जो तीनों point है वो क्या होने चाहिए आपके तीनों point एक ही line के उपर होने चाहिए यानि कि it means condition यह बनती है कि आपको दो distance को जोड़ कर अगर third के equal आ रहा है यानि कि AB प्लस BC equal to आपका AC आ रहा है तो वो collinear होंगे मतलब sun रही होंगे otherwise नहीं होंगे next आप आप है इसमें mid point के coordinate coordinate of mid point suppose गरो आपको एक point A दे दिया जाए X1, Y1 एक point आपको B दे दिया जाए X2, Y2 अब third point आपको exactly इसके बीच में दिया जाए तो इसका mid point हो गया ना A और B का mid point हो गया वो क्या होगा आपका X, Y तो mid point है मतलब इसका ratio कितना हो गया mid point मतलब अगर यहाँ पर 10 है तो यहाँ पर भी 10 है 10 से कट करोगे 1 ratio 1 यहाँ पर 25 है यहाँ पर 25 है 25 से कट करोगे 1 ratio 1 मतलब mid point है तो आपका जो ratio है बन रेसो बनाया तो यह कहीं से नहीं बना यहीं से बनाया यह फॉर्मुला इसमें आप इसकी जगा बन रख देंगे यहाँ पर भी बन रख देंगे रेसो बन हो गए ना तो x1 प्लस x2 और यह 1 प्लस 1 कितना हो गया x1 प्लस x2 अपॉन में 2 x कैसे निकलेगा आपका x1 प्लस x2 अपॉन में 2 यह तो x निकालने का फॉर्मुला हो गया y कैसे निकलेगा आपका y1 प्लस y2 upon me 2 यानि कि x तो आप इस तरह से निकालेंगे x1 प्लस x2 upon me 2 और y कैसे निकालेंगे y1 प्लस y2 upon me 2 तो देखें इसमें हमने ये देख लिया कि distance formula क्या होता है section formula क्या होता है collinear की condition क्या होती है midpoint के coordinate निकालने हो करने के लिए आते हैं आई next देखिए इसमें types of quadilateral क्योंकि आपको quadilateral proof करने के लिए आएंगे कि rectangle है यहाँ पर angle तो use करने नहीं आपको side ही करनी है तो हम देख लेते है types of quadilateral सबसे first आता है इसमें हमारा square यानि कि हिंदी में इसको होते है work अब देखिए जो square होता है आपका इसकी चारो side equal होती है आपको पता है चारो side equal होती है इसकी और इसके जो diagonal होते है ये भी equal होते है अगर हम बात करें second इसी के similar rombus की यानि की sum चत्रवोज देखिए आपका जो square होता है इसकी भी 4ji side equal होती है rombus होता है इसकी भी 4iye side equal होती है तो difference क्या होता है दोनों में दो एंगल की तो यहां बात नहीं होती है आप बोलो कि angle जो है ऐसके opposite का sum 90 होता है इसमेnhाल 90 का होता है अपोजिट का sum 180 ही बता लगाना आप coordinate geometry में कैसे prove करोगे कि अगर आपको चार पॉइंट दे दिये जाएं, कि यह rhombus है या नहीं है, या which type of quadilateral आप कैसे प्रूप करोगे, तो आपको इध्यान रखना है, जैसे square है, इसके अंदर क्या होता है, that all sides are equal, but diagonals and diagonals are also equal, देखो इसके अंदर क्या होता है, कि आपकी चारो साइड equal तो हैं, और आपके यह diagonal भी equal है, चारो साइड भी equal आएंगी, a b equal to, b c equal to, c d equal to, a d, और a c equal to, b d आएगा, diagonals भी equal आएंगे, लेकिन rhombus के अंदर क्या हो जाएगा, देखो, चारो साइड तो आपकी equal आजाएंगी, लेकिन diagonal जो है, वो equal नहीं आएंगे, यहाँ पर आपकी condition बनती है, all sides are equal, but diagonals are not equal, देखो, चारो साइड तो आपकी equal होगी, लेकिन diagonal यानि किसके बिकर्ण जो है, वो क्या होगा, बराबर नहीं होएंगे, तो तीसरे टाइप का देखी, quadrilateral, आपका आथा rectangle, यानि कि आयत, और चौथे टाइप का क्या आथा है आपका, पहले लोग्राम, यानि कि समांतर, चतुर्भुज, समांतर चतुर्भुज, अब देखिए दोनों में क्या difference होता है, rectangle जो है, इसकी opposite side equal होती है, और जो आपका पहले लोग्राम है, पहले लोग्राम की भी क्या है, opposite side equal होंगी, ये condition दोनों में अपलाई होती है, ठीक है, यानि कि अगर हम बात करें rectangle की, तो a b equal to आपका होगा b c के, और a d equal to होगा आपका किसके, a b equal to c d, a b equal to c d, opposite side क्या a b और c d और a d और b c, ये भी equal होंगे आपस में, and diagonal, a c equal to होगा b d के, diagonal भी क्या होंगे आपके, equal होंगे लेकिन इसके अंदर opposite sides are equal, but diagonals are not equal, opposite side तो equal होंगी, यानि की a b equal to c d, a d equal to b c, a d equal to b c, लेकिन इसमें not equal आना चाहिए, a c not equal to b d, suppose करो कोई आपको चार coordinate दे दिये जाए और आपको पहला लोग्राम प्रूव करना है, तो आप उसकी opposite side तो equal कर देंगे, और जब diagonal निकालेंगे, वो equal नहीं आएंगे, आपको इसी तरह से condition लिखनी है, लेंग्वेज में नहीं लिखनी है, आपको इसी तरह से लिखनी है, बात में सो करना है, आपको पहले condition तो यह निकाल के दिखाओगे न, आप b b, b, c, c, d, a, d, फिर चेक करोगे, आप opposite side equal आ रही है, तो ठीक है, parallelogram हो गया, diagonal भी equal आ गया, तो आपको rectangle हो जाएगा, तो यह क्या है, यह आपके कुछ types of quadilatoral हैं, जो आपको यहाँ पर जरूरत पड़ेगी, मैंने आपको बता दियें, अब आपको कुछ आते है, types of triangle, types of triangle, अब देखे, दो तीन तरह के triangle भी होते हैं, जैसे आपके, एक हो गया, equilateral triangle, याने की, sum, बाभू, तिरुबुज, sum, बाभू, तिरुबुज, अब यह equilateral triangle में क्या होता है, देखे, वो तीनो side equal होती है, यह, यह, तीनो side equal होती है, याने की, A, B equal to, B, C equal to, A, C, देखे, वो centroid of triangle था, वो इस वार आपका कड़ गया है, वो आपको नहीं करना है, दूसरा आपको आता है, iso cells, triangle, यानि, इसको बहुते हैं, सम्दुई बाहू, तेरुज, देखे, आइसो cells triangle करने के लिए आएगा, तो आपको triangle में क्या करना है, कोई भी, कोई भी दो side equal होती है, A, B equal to, B, C, A, B equal to, A, C, ठीक है, या A, C equal to, B, C, कि any two sides are equal, any two sides are equal, कोई भी दो side हैं आपकी, equal आजयें तो आपको क्या हो जाएगा, आइसो cells triangle आजयेंगा, आपको तीन पॉइंट दे दिया, अगर आप से पूछ रहा है कि चेक करो, आइसो cells triangle है या नहीं है, तो आप क्या करेंगे, पहले तीनों इसकी side से निकालेंगे, A, B, B, C, A, C, और ये किस से निकालेंगे आप, ये निकालेंगे आप किस से, अपने distance formula से निकालेंगे, निकालने के बाद आपको देखना, अगर side equal आगई, तीनों equal आगई, तो equilateral हो जाएगा, दो कोई सी भी equal आगई, तो आपका iso-cell triangle हो जाएगा, third आपका आता है, right angle triangle, ये भी बूश सकता है आप से, right angle triangle, यानि की, some corner तिर्भोज, some corner तिर्भोज, अब ये some corner तिर्भोज में क्या होता है, देखो आपका, 90 degree का angle बने गा है, तो पता ही आपको, इसमें क्या होगा, 90 के सामने वाला हमारा, hypotenious होता है, ये base होता है, ये perpendicular, तो इसमें simply अगर आपका, perpendicular का square, plus base का square, equal to आजाता है, hypotenious का square, मतलब की, 2 shorter side का square, longer side के square के equal आजाता है, 2 shorter side के, square का sum, square का sum, 2 shorter side के square का sum, longer side के square के equal, अगर आपका आजाता है, तो वो क्या हो जाएगा, आपका right angle, triangle हो जाएगा, और आपको इसमें, एक चीज और ध्यान दखनी है, अगर आपका point कोई भी, point on, x axis पर कोई भी point है, तो वो आपका, x, 0 की form में होगा, अगर point कोई भी आपका point on, y axis पर कोई भी point है, तो वो 0, y की form में हो, क्योंकि x axis पर है, तो x की तो कुछ value होगी, देखो अगर x axis पर आपका point है, तो suppose गरो या तो यहाँ पर होगा, कहीं भी होगा, x axis के उपर होगा, तो y की value तो 0 ही है, इस case में, और अगर y axis पर होगा, तो x की value 0 है, तो आपको यह भी दियान रखना है, कि x axis पर कोई भी point होता है, वो x, 0 की form में होता है, y axis पर कोई point होता है, तो वो 0 कोई मा, y की form में होता है, तो यह chapter 7 का introduction, हमारा यहीं पर खतम होता है, नेक्स वीडियो में हमें इसकी exercise स्टार्ट करेंगे, 7.1, वीडियो अगर पसंद आई हो, तो like and subscribe करना ना भूलें, और अपने दोस्तों के साथ जादा से जादा share करें,